Hello dear student, welcome back to Rise Study. और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रश्नावली 1.1 ncert Book का जो math है आप लोगों का, उसका जो है प्रश्न संख्या एक क्या करा है उस पर बात करेंगे। देखिए करा है निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम का प्रयोग कीजिए। यानी कि यहाँ पे कह रहा है आप लोगों को जो यूक्लिड विभाजन विधि से जो है जो नीचे कुछ संख्या दिया है, जहाँ पर हम एक लिए हैं, लगभग लगभग तीन गो है इसमें, हम तीनों को जो है बारी बारी से देखेंगे। तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम से जो है इसका एचसीएफ ज्ञात करना है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम लिख लेंगे हल। इतना बात तो जो है आप लोग को पता ही होगा। देखिए सबसे पहले हम ये दोनों का एचसीएफ करेंगे ना, दोनों का क्या करेंगे, एचसीएफ करेंगे। तो एचसीएफ हम फटाफट कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को ज्ञात होगा जो जो बड़ा संख्या होता है उसमें हम क्या करेंगे, छोटा संख्या से एचसीएफ करेंगे। यानी कि 225 और कितना 135 का एचसीएफ हम करेंगे। अब देखिए इधर जो है हम एक मरतबे लगाएंगे 135, कंप्लीट है। देखिए पाँच में से पाँच घटाएंगे तो क्या बचेगा, जीरो, और बारह में से तीन घटाएंगे तो नौ, इधर कट गया। अगला अंक उतारेंगे कितना, एक सौ पैंतीस, कंप्लीट है। अगला अंक एक सौ पैंतीस उतारेंगे तो नब्बे का नब्बे होगा ना इधर। अब देखिए अब इसको घटा दीजिए आप लोग, पाँच में से जीरो घटाएंगे कितना बचेगा पाँच, और, और तेरह में से नौ घटाएंगे तो चार, कंप्लीट है। आगे देख लेते हैं अगला अंक जो हम यहाँ पर उतारेंगे क्या उतारेंगे, नब्बे उतारेंगे, नब्बे। अब देखिए पैंतालीस एक है पैंतालीस, ओ सॉरी पैंतालीस दूनी नब्बे। अब इधर जो है ये जो है पूरा आप लोगों का कट गया। तो आप लोग जो है यहाँ तक तो है समझ गए होंगे। आगे आता है जो मेन काम है वो आगे है, ठीक है। आगे देखिए आप लोग यहाँ पे लिखिएगा अब, अब यूक्लिड, क्या लिखेंगे, यूक्लिड, यूक्लिड थोड़ा ऊपर कर देते हैं आप लोग को ज़्यादा दिखाई देगा। यूक्लिड विभाजन, विभाजन, विभाजन एल्गोरिदम, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम से ना। अब देखिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम का सूत्र क्या होता है उस पर बात कर लेते हैं थोड़ा। यूक्लिड विभाजन का सूत्र होता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर। क्या होता है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर। तो यहाँ पर जो ए होता है ना, ए, ए को हम अगर अपना भाषा में समझे तो ए को हम क्या कहेंगे, भाज्य कहेंगे। क्या कहेंगे, भाज्य। और बी जो होता है, बी, बी होता है आप लोगों का भाजक, क्या होता है? भाजक। और क्यू क्या होता है? क्यू होता है दोस्तों भागफल, क्या होता है? भागफल। और आर जो होता है रिमाइंडर होता है, आप लोगों को पता होगा, जो आर जो हमेशा जुड़ता है तो ये हो जाता है शेष फल, क्या होगा? शेष फल। तो इस प्रकार आप लोग जो है यहाँ तक लगभग में समझ गए होंगे। अगर इसको आप लोग नहीं समझे हैं तो एगो जो है एक बार जो है हम फिर से जो आपको समझाने का प्रयास करते हैं। जैसे मान लीजिए जो आपको जो है भाग देना है दस में, कितना से? पाँच से देना है, सपोज that पाँच से देना है। तो यहाँ पर जो है आप लोगों का जो दस जो है, दस क्या हो जाएगा? भाज्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भाज्य ना। आई पाँच जो है, पाँच पाँच क्या हो जाएगा? भाजक, यानी कि जिससे हम भाग देते हैं वो कहलाएगा भाजक। आगे देखिए, ये यहाँ पर दो मरतबे पाँच दूनी दस, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? भागफल हो जाएगा, भागफल ना। और इधर जो है पाँच दूनी दस, इधर यहाँ पर शेष नहीं ना बचा, तो शेष हमारा जीरो बचेगा, तो जीरो जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा? शेष फल हो जाएगा। यहाँ पर हम जीरो शेष फल लिख सकते हैं। अगर मान लीजिए यहाँ पर ग्यारह रहता है तो एक तो शेष फल बच जाता ना। तो इस प्रकार जो है आप लोग समझ सकते हैं। तो उसी प्रकार हम यहाँ पे चलेंगे इधर, तो देखिए इधर जो है आप लोगों को जो है हम इधर बैठाएंगे तो ये ए हो जाएगा, यानी कि ये जो दो सौ पच्चीस है वो क्या हो जाएगा? भाज्य हो जाएगा ना, भाज्य। तो चले बात करते हैं, इधर जो है दो सौ पच्चीस हम ए के मान क्या लिखेंगे? ए के मान लिखेंगे दो सौ पच्चीस ना, ए के मान लिख लिए दो सौ पच्चीस। चलिए अब बी में हम क्या लेंगे, तो बी में एक बार आप लोग देख लीजिए, बी जो है इधर लेंगे हम बी ना, बी इधर लेंगे, यानी कि बी यहाँ पर कितना है? एक सौ, एक सौ कितने है? एक सौ पैंतीस है ना, बी एक सौ पैंतीस, तो यहाँ पर लिख लीजिए आप लोग एक सौ पैंतीस। आप देख लेते हैं क्यू कितना है, तो क्यू है दोस्तों एक, तो यहाँ पर हम क्यू लिखेंगे ना, क्यू में एक। और फिर से आर देख लेते हैं, तो आर जो है आप लोगों का, आर जो है इधर है आप लोगों का नब्बे, आर कितना है? नब्बे है, तो यहाँ पे आर लिख लेंगे, यानी कि आर जो है हमेशा जुड़ जाता है, तो नब्बे लिख लिए। और फिर से अगला राउंड में जब हम आएंगे तो आप लोग ध्यान में रखिएगा, जो पहले वाला आता है ना, जो पहले इस लाइन में जो पहला है, तो इधर भी देखिए यहाँ ई ए है, इधर से फिर ई बी हो जाएगा, इधर आप लोगों का क्यू हो जाएगा ना। तो इधर से ध्यान रखेंगे थोड़ा, तो ई ए जो हो, हो जाएगा हमारे यहाँ पे कितना एक सौ पैंतीस हो जाएगा, एक सौ पैंतीस। और बी जो हो जाएगा आप लोगों का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा नब्बे ना, नब्बे ना होगा, बी हो जाएगा नब्बे। फिर हम कितना मरतबे लगाए हैं, एक मरतबे लगाए हैं ना, इधर देख लीजिए एक मरतबे लगाए हैं, तो एक, अब प्लस में फिर से शेषफल यहाँ पर हमारा कितना बचा है दोस्तों, नब्बे बचा है, ओ सॉरी पैंतालीस बचा है, तो यहाँ पर लिखेंगे पैंतालीस। आगे देख लेते हैं, आगे जो आप लोगों का होगा इधर है ना, आगे का अंक जो है आप लोगों का ए हो जाएगा, इधर ए हो जाएगा नब्बे, बी हो जाएगा फिर से पैंतालीस और क्यू हो जाएगा, ओ सॉरी हाँ क्यू हो जाएगा आप लोगों का दो ना, आर तो जीरो बचेगा। तो इधर लिखेंगे फिर से नब्बे, बी बराबर पैंतालीस, क्यू बराबर दो और फिर से आर बराबर जीरो, यानी कि आर जो है जीरो जैसे ही आएगा, यानी कि हमारा शेषफल जीरो आया समाप्त हो जाएगा ना, शेषफल जीरो आएगा समाप्त हो गया। अब हम इसका एच सी एफ लिखने के लिए क्या करेंगे, इधर से तीन अंक गिन देंगे, एक दो तीन, तीन नंबर पे, तो इसलिए लिख देंगे यहाँ पर, इसलिए इसलिए क्या लिखेंगे दोस्तों, इसलिए एच सी एफ बराबर जो है क्या हो जाएगा पैंतालीस, ठीक है। तो आप लोग को दिमाग में थोड़ा सा ये बात आता होगा जी पूरा लिखना है तो ई वाला नहीं लिखिएगा तो भी चलेगा, लेकिन इसको लिखना जो है परीक्षा में जो एग्जाम की दृष्टि से जो है जरूरी होता है, ताकि जो एग्जामिनर जो भी चेक करने वाले होते हैं उनको जो है ज़्यादा समझ में आए। इसलिए जो है आप लोग जो है इसका पूरा पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार। और जो है दूसरा जो क्वेश्चन है हम तुरंत बता रहे हैं, तब तक आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो चलिए आगे का प्रश्न हम देख लेते हैं। आगे का जो दो नंबर प्रश्न है इसी में दो एक का दो नंबर क्या कर रहा है जो एक सौ छियानवे और अड़तीस दो सौ बीस का एच सी एफ ज्ञात करना है भाग एल्गोरिदम से। तो इसका भी हम हल निकालेंगे। देखिए लिख दिए हल। अब देख लेते हैं एक सौ छियानवे और कितना है अड़तीस दो सौ बीस, दोनों का जो है हम एच सी एफ ज्ञात करेंगे। तो आप लोग जो है एक मरतबे यहाँ पे लगाइए, सबसे पहले एक सौ छियानवे। अब इसको घटाइए, बारह में से छः घटेगा तो बारह में से छः घटेगा छः, इधर बच जाएगा आप लोगों का सात, सत्रह, सत्रह में से नौ घटाएंगे तो कितना बचेगा आठ बचेगा ना, नौ आठ सत्रह, इधर जो है ये कट गया। चलिए अगल का अंक उतारते हैं हम, आगे का अंक उतरेगा आप लोगों का दो, सॉरी इधर जो है थोड़ा गलती लग रहा है, बारह में से छः घटाएंगे छः, इधर दो ना बचेगा, दो में से एक घटाएंगे तो ये एक हो गया, कितना हो गया एक। आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये एक हो जाएगा। चलिए आगे जो है ये हो गया आप लोगों का दो तो उतार लिए हम, तो अठारह सौ बासठ। अब आगे देखिए, आगे किससे कितना अंक से ले आएंगे हम, थोड़ा जो है यहाँ पर हम गुना करने के लिए एगो पेज जो है ले लेते हैं। चलिए इधर जो है हम ले लिए हैं। तो देखिए पहले जो है हम एक सौ छियानवे है आप लोगों का यहाँ पे, तो लगभग लगभग जो है हम जो है यहाँ पे लगा के देखेंगे, आठ से देखते हैं, आठ से लगेगा नहीं लगेगा, नौ से लगा के देखते हैं, हाँ नौ से जो है लगभग में लग जाएगा। नौ छः एक चौवन के चार, नौ नौ इक्यासी और पाँच, इक्यासी पाँच कितना होगा छियासी, इक्यासी पाँच छियासी के छः, एक नौ नौ, नौ आठ सत्रह, कितना हुआ इधर सत्रह सौ चौंसठ हुआ। तो इधर जो है हम सत्रह सौ चौंसठ लिख देंगे, क्या लिखेंगे सत्रह सौ चौंसठ। अब देखिए बारह में से चार घटाएंगे तो कितना बचेगा आठ, ठीक है, बारह में से चार घटाएंगे आठ, इधर आप लोगों का बच जाएगा कितना पाँच। अब पाँच में से तो छः नहीं घटेगा, एक पैंचा लेंगे पंद्रह, पंद्रह में से छः घटाएंगे नौ, सात में से फिर से सात घटेगा कट गया, इधर एक में से एक घटेगा कट गया। अगला अंक उतारेंगे क्या जीरो ना, जीरो उतारेंगे। अब देखिए एक सौ छियानवे के हम पाँच से गुना करके देखते हैं, एक सौ छियानवे को हम कितना से गुना करेंगे पाँच से, छः पाँच तीस, नौ पाँच पैंतालीस, तीन अड़तालीस, एक पाँच पाँच और चार कितना हो जाएगा नौ, नौ सौ अस्सी हो गया। तो यानी कि यहाँ पे कितना मरतबे लगाएंगे हम पाँच मरतबे, ओ सॉरी एक बार जो है हम इससे पहले कितना लगाए थे नौ मरतबे ना, तो नौ लिख देंगे। उसके बाद इस बार कितना लगा है पाँच मरतबे, तो पाँच मरतबे में क्या होगा छः पाँच तीस, नौ पाँच पैंतालीस, तीन अड़तालीस, एक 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 पाँच पाँच आठ चार नौ, यानी कि नौ सौ अस्सी हुआ। ये जो है आप लोगों का पूरा पूरा जो है कट गया। तो चलिए इसको भी हम लिखेंगे भाग एल्गोरिदम से बनाने का प्रयास करते हैं। देख लीजिए लिखेंगे यहाँ पे अब, अब भाग एल्गोरिदम, अब भाग एल्गोरिदम से है ना, यानी कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम भी हम लिख सकते हैं और भाग एल्गोरिदम भी लिख सकते हैं, ज़्यादा जो है दिक्कत नहीं होगा। इससे पहले जो हम यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम लिखे थे, आप लोग ध्यान में रखिएगा थोड़ा। तो देख लीजिए आप लोग को तो पूरा पूरा पता चलिए गया होगा। तो हम सीधा सीधा बनाएंगे, ए बराबर क्या होगा बी क्यू प्लस आर, क्या होगा ए बराबर बी क्यू प्लस आर। तो देख लीजिए ए बराबर बी क्यू प्लस आर में यहाँ पर आप लोगों का ए क्या हो जाएगा अड़तीस, अड़तीस दो सौ बीस ए होगा ना, और बी हो जाएगा कितना, बी हो जाएगा एक सौ छियानवे और क्यू हो जाएगा, क्यू हो जाएगा आप लोगों का एक सौ पंचानवे, यहाँ तो शेष जीरो बचा है तो आर हो जाएगा क्या जीरो। तो यहाँ पर हम लिख देंगे पूरा जो ए बराबर अड़तीस, ठीक है, दो सौ बीस ना बराबर बी, बी बराबर क्या हो जाएगा एक सौ छियानवे गुने एक सौ पंचानवे और आर तो आप लोगों का जीरो आया है ना। तो यहाँ पे जो है आप लोगों का जो है एक तरह से हम कह सकते हैं जो एक दो तीन, यानी कि इसलिए, इसलिए एच सी एफ बराबर क्या हो जाएगा आप लोगों का एक सौ छियानवे हो जाएगा ना, एच सी एफ बराबर एक सौ छियानवे। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। तो आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे का जो है तीन नंबर जो है इसी का एक का तीन हम इसको सॉल्व करेंगे। तो अगला प्रश्न है आप लोगों का आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन, इसका भी हम देखेंगे कैसे कैसे जो है सॉल्व होगा। देखिए तो सबसे पहले हम इसका लिखेंगे हल, क्या लिखेंगे हल।
कितना कितना है, आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन। आप लोग को जो है पूरा पूरा ज्ञात होगा जो यहाँ पर जो है हमको आठ सौ सड़सठ में भाग देना है कितना से, दो सौ पचपन से, यानी कि एच सी एफ ज्ञात करना है। तो आप लोग यहाँ पे देखिए जो अगर हम चार मरतबे लगाते हैं तो ज़्यादा हो जाएगा ना, लगभग लगभग एक हज़ार से बेसी हो जाएगा। तो हम यहाँ पे लगाएंगे तीन मरतबे, तीन मरतबे यानी कि तीन मरतबे लगा के देखिए, पाँच तिया पंद्रह के पाँच, पाँच तिया पंद्रह, एक सोलह के छः, दो तिया छः एक सात, कितना हुआ सात सौ पैंसठ होता है। चलिए अब इसको हम घटा देते हैं, सात में से पाँच घटेगा दो और छः में से छः घटेगा जीरो, आठ में से सात घटाएंगे एक, कंप्लीट है। चलिए अब अगला अंक उतारेंगे हम इधर दो सौ पचपन, क्या उतारेंगे दो सौ पचपन। एक मरतबे इधर लगाएंगे ना, एक मरतबे एक सौ, ओ सॉरी एक मरतबे नहीं लगेगा, दो मरतबे अगर हम लगाते हैं तो कितना हो जाएगा दो सौ चार हो जाएगा। आप लोग ध्यान दीजिएगा दो सौ चार। चलिए आगे देख लेते हैं, आगे इसको घटाइए, यहाँ पे पाँच में से चार घटाएंगे तो एक, अब पाँच में से जीरो घटाएंगे तो क्या हो जाएगा पाँच, और दो में से दो घटेगा तो कट गया। चलिए अग, अगला अंक जो यहाँ पर उतरेगा आप लोगों का एक सौ दो उतरेगा ना। चलिए इक्यावन दूनी कितना होता है एक सौ दो, ये भी जो है आप लोगों का कंप्लीट हो गया है। आगे देख लेते हैं, आगे जो हमको भाग एल्गोरिदम पे जो इसको जो है पूरा जो है बैठाना है वो वाला प्रक्रिया जो है हम कर लेते हैं थोड़ा। तो लिखेंगे अब, अब क्या लिखेंगे भाग एल्गोरिदम ना, अब भाग एल्गोरिदम से आप लोग जो है यहाँ पर यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम से भी लिख सकते हैं, भाग लेमा भी लिख सकते हैं और भाग एल्गोरिदम भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, तीनों में से हम कुछ भी लिख सकते हैं। तो चलिए भाग एल्गोरिदम से जो हम सूत्र पर चलेंगे तो क्या होगा, ए बराबर बी क्यू और प्लस में आर हो जाएगा। आप लोगों को एक ज्ञात होगा जो किसको कहते हैं, बी क्यू और आर तो पता ही होगा, दोनों जो है हम पहले बता दिए हैं। तो चलिए यहाँ पे जो है, यहाँ पर आप लोगों का जो है ए कितना हो जाएगा आठ सौ सड़सठ, तो इधर हम लिख लेंगे ए बराबर आठ सौ सड़सठ। चलिए बराबर में देंगे बी कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा दो सौ पचपन, कंप्लीट है, बी हो जाएगा आप लोगों का दो सौ पचपन। फिर से देखेंगे क्यू कितना होगा, तो क्यू जो है आप लोगों का हो जाएगा तीन, तो यहाँ पर गुना में क्या कर देंगे तीन लिख लिए। फिर देख लेते हैं, फिर से देखेंगे तो आर कितना हो जाएगा, आर जो है एक सौ दो ना हो जाएगा, आर एक सौ दो, कंप्लीट है इधर तक। चलिए आगे देख लेते हैं, अगला राउंड में जब हम आएंगे तो ये जो दो सौ पचपन है ये बन जाएगा ए ना, तो इधर दो सौ पचपन, अब फिर से बराबर बी कितना हो जाएगा एक सौ दो, तो एक सौ दो गुने क्यू कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, तो दो लिख दिए इधर क्यू दो हो जाएगा। अब फिर से देख लेते हैं आर यहाँ पर कितना बचा आप लोगों का इक्यावन, तो इक्यावन लिख दिए। और इधर जो है आप लोगों को फिर से हम तीसरा चरण में चलेंगे ना, तो इधर जो हो जाएगा ए हो जाएगा 102, तो 102 बराबर इक्यावन हो जाएगा यहाँ पे क्या बी, तो इक्यावन गुने क्यू क्या हो जाएगा दो प्लस जो यहाँ पर शेषफल हमको क्या बचा है जीरो बचा है, तो जीरो लिखेंगे ना, शेषफल जीरो। चलिए अब इधर से तीन अंक हम गिनेंगे, एक दो तीन, यानी कि लिखेंगे इसलिए एच सी एफ बराबर कितना इक्यावन, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग जो है इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और प्रश्न संख्या एक जो है समाप्त हुआ। आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी खूबी नज़र आ रहा है कृपया करके कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।